Hi, I'm Sanjay. I make videos on English grammar and 12th English textbook lessons. मैं आप सबी का Learn with Sanjay या हमारी चानल में स्वागत करता हूँ. पिछले वीडियो में हमने WH questions के What, When, Where और Why यह चार शब्दों के बारे में बताया था जिसके questions किस तरह से form होते हैं, WH questions के structures किस प्रकार से होते हैं, वह हमने detail में आपको बताया है. आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे Which, Who, Would, Whom, How यह शब्दों से किस तरह से प्रशन तयार होते हैं, इसके structures कैसे होते हैं, तो चलो शुरू करते हैं, WH questions part 2. एक्जाम में हमें assertive sentence दिया रहता है, उसमें का कोई part जो है, उसके नीचे underline की हुई रहती है, वह underline part को हमें answer समझ कर, वह sentence का question बनाने के लिए कहा जाता है. तो हम उसमें गड़बड आ जाते हैं, तो वह आपकी गड़बड ना होनी चीए, इसलिए यह वीडियो आप अनता तक जरूर देखे, याने WH questions कितने सिंपल होते हैं, या आपको जरूर समझ में आ जाएगा. अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, तो उसे सब्सक्राइब करें, याने आपको आगे के वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे. WH questions तयार करते समय, I becomes you, me becomes you, my becomes your and mine becomes yours. तो यह हर sentence को, हर question को लागू होने वाली बात है, वह आपको ध्यान में रखना है. आपके screen के उपर अभी दो questions है, which is your favorite color and what is your favorite color? अब यह दो question में से कौन सा question सही है और कौन सा नहीं है, या हमें नहीं समझेगा. यह दोनों भी question सही है, लेकिन उसके लिए हमें which कहां यूज़ करना और what कहां यूज़ करना यह पता होना बहुत जरूरी है. तो जब यह चार color दिये रहेंगे, तब बोलना है which is your favorite color, तो यह चार में से आपको एक चुनना पड़ेगा. लेकिन अगर choice ही दी नहीं है, तो उस समय what is your favorite color पूछ कर आप openly कौन सा भी answer दे सकते हो. तो यह थी simple सी बात what और which के difference की, ऐसे बहुत सारे differences हमें English में आगे पढ़ने हैं. वीच यहाँ शब्द से और किस प्रकार के question कर सकते हैं वह अभी हम देखेंगे. इसमें which का उपयोग, जब वाक्य का subject non human being होता है और उसे underline होता है, तो उस समय किया जाता है. और दूसरा, these, that, these, those, या indicating pronoun word अगर underline रहे, तो उस समय question बनाने के लिए which का use करना है. तो वह कैसा होता है, example से देखेंगे, संसकार school is the best school, या संसकार word को underline है, तो यह क्या हो गया, subject है, तो इसमें which use किया और बचा हुआ sentence as it is लिख दिया. तो इसमें हो गया, which school is the best school, question mark देना है, उसके बाद दूसरा sentence, this animal is dangerous, which animal is dangerous, तो इधर question mark दे दिया, उसके बाद तिसरा, यानि यहां पर हमने धीस के जगा पर क्या लिया, which, she liked these flowers, यह दिज इसमें का था, उसके जगा हमने क्या यूज किया, which, यह flowers जो है, वहां साथ में लेकर आना है, which flowers, और जो बचा हुआ यह sentence है, इसका हमने question किया, did she like, यह इसका yes no type question, यहां V2 था, इसलिए यहां did लिया, और यहां V2 का V1 बनाया, तो इस तरह से यहां question हो गए, अब इसके बाद who से कैसे question बनते है, वहां देखेंगे, who यहां शब्द से कैसे प्रशन होते है, देखते है, who का मतलब है, कौन, इसमें subject को underline रहेगा, लेक which non-human के लिए चलता है, और who human के लिए चलता है, इसलिए मांसी is a good girl, तो इसमें यहां मांसी वर्ट को अगर underline है, और हमें अगर order मिल गई, कि frame WH question to get underlined part as an answer, तो उस समय यहां मांसी के लिए हमने क्या यूच्स किया, who, और जो बचा हुआ sentence है, as it is लिखतिया, who is a good girl, अंसर आएगा, मांसी is a good girl, second sentence देखते है, the hunter killed a tiger, the hunter, यह subject है, यह person है, इसलिए उसके लिए क्या यूज हुआ, who, और बचा हुआ sentence, as it is लिखना, यहां पर हम इसका yes no type question और कुछ तयार नहीं करेंगे, क्योंकि यहां subject answer है, तो अभी इसके बाद हम देखेंगे, whom यहां शब्द से कैसे question बनते है, अगर वाक्य में objective case, याने me, us, you, him, her, eat, them, यह शब्द आते हैं, या फिर कोई नाम आते हैं, object के जगा में, और उसमें अगर underline है, तो उसमें question बनाते समय, whom का उपयोग करते हैं, तो इसमें देखते हैं, whom, whom का मतलब है किसको, तो इसमें indirect object या फिर objective case, जो वापके बाद होता है, तो इसमें she is helping me, और me की नीचे underline है, इसलिए यहां पर क्या आएगा, whom, whom, और उसके बाद, यह जो sentence है, इसका yes no type question, यह is हमने सामने लाया, is she helping, whom is she helping, ऐसा question हुआ, लास्ट में question mark लिख दिया, उसके बाद, I saw the anthropol yesterday, अभी यह जो objective case थी, उसके जगह पर यह क्या आए, नाम, तो अभी इसको underline है, यह answer समझना है, तो उसमें whom, उसके बाद यह V2 है, इसलिए यहां पर हमने डेड लिया, और इसका V1 भी बना दिया, अगर वाके में I आया, तो उसका question करते समय, you लेना ह है, यहां भी हमने यह वीडियो के शुरू में आपको बताया है, whom did you, I का क्या बना, you, see yesterday question mark, इस तरह से यह whom से हम कब question करेंगे, जब objective case को underline रहेगा तब, अब इसके बाद सिखेंगे, कि who's यह डबली एच वर्ट से कैसे question होते है, who's यह शब्द जब वाक्य में positive cases को underline किया हुआ रहता है, उस समय यूज होता है, तो इसमें positive cases ने, my, are, your, his, her, its, there, या possessive cases I pronounce की, या कोई noun अगर रहता है, तो उसको apostrophe, yes लगकर अगर आता है, और उसको अगर underline होता है, तो उस समय हमें who's का यूज करना है, my mother is happy, यहाँ पर my, यह शब्द को क्या है, underline है, whose mother is happy, my के जगह क्या लिया, whose, और यह question बना दिया, then she likes our ideas, our possessive case है, इसलिए इसके जगह क्या लिया, whose, उसके बाद यहाँ ideas इदर लेकर आए, whose ideas, और यहाँ पर, यह likes है, we won, इसके यहाँ does use किया, और यह वर्ब इदर लिख दिया, और यह likes का like लिखा, क्योंकि यहाँ का yes इदर निकल गया, तो इस तरह से, whose ideas does she like, यहाँ simple present tense है, अगर यहाँ आपको समझने में दिक्कत जारी है, तो आप हमारा simple present tense का video देख लिजे, आपके यह सारे problems दूर हो जाएंगे, जिसका link मैं आपको suggestion box में provide कर रहा हूँ, WH word के family में और एक शब्द है, लेकिन वह WH से शुरू नहीं होता, तो वह शब्द है how, जिसकी शुरुवात या चिस्से होती है, हाँ का उपयोग question बनाने के लिए कब होता है, वह अभी हम देखेंगे, जब वाक्य में adverb के नीचे underline होता है, या फिर जो adjective से quality मालूम होती है, वह adjective के नीचे अगर underline रही, तो हाँ से question होते है, तो इसमें हम example से देखेंगे, हाँ का meaning है कैसे, adverb और adjective जो qualities से related है, और उसके बाद और एक है, कि वाक्य में अगर as if या as though यह दिया है, और उसके नीचे underline है, तो हमें how से question करना है, she walks slowly, यह यलवाए वाला शब्द, generally adverb होता है, she walks how, तो slowly, तो how और यह शब्द का हमने यहाँ yes no type question बनाया, हमने आपको डबली एच क्वेश्चन का formation यही बताया कि डबली एच वर्ड प्लस yes no type question, उसके बाद दूसरा, the king was kind and generous, kind and generous यहाँ king की qualities है, इसके नीचे underline है, अब जब इसके नीचे underline रहेगी, तो उस समय आप क्या लोगे, how, और यह जो बचा हुआ sentence है, उसका yes no type question, was यह special verb होने के वज़े से, उसे हमने सामने लाया, तो how was the king, और उसके बाद तीसरा sentence है, he acted as if he were a king, as if के नीचे underline है, इसलिए how, he acted, यह जो sentence है, इसका हमने कैसे question बनाया, did he act, क्योंकि यहाँ पर V2 है, इसलिए यहाँ डीड ही उसकिया, तो how did he act, इसका अंसर आएगा, he acted as if he were a king, इस तरह से डबली एज क्वेशन हमने सीख लिए, डबली एज क्वेशन में दो बाते धान में रखना ज़रूरी है, कि जो डबली एज वर्ट से उनके मिनिंग मालूम रहना ज़रूरी है, और उसके बाद डबली एज वर्ट के साथ में yes no type question आता है, वो दूसरी बात धान में रखना है, तो मैं आशा करता हूँ कि आपको या डबली एज क्वेशन के वीडियो बहुत पसंद आये होगे, और ऐसे ही हम आपके पसंद के और वीडियो आगे के ग्रामर में बनाते रहेंगे, और आप हमारे साथ जुड़े रहें, थेंक यू,